अपने प्रोड़क्ट को ऑनलाइन कैसे बेचें? घर बैठे होगी लाखों की कमाई, ऑनलाइन दुकान और ऑनलाइन मार्केटिंग कैसे करें? वर्तुमान में ऑनलाइन कारोबार को अधिक बढ़ावा मिल रहा है, तरसल भाग दोड़ भरी इस दुनिया में घर कोई अपना काम आसान से आसान तरीकों से करना चाहता है, ऐसे में हर कोई अपने प्रोड़क्ट को ऑनलाइन के जरियर बेचना चाहता है, वर्दमान में लगभग 40 प्रतिशत खरिदारी ओनलाइन प्लेटफॉर्म के जरीए ही हो रही है और यही कारण है कि देश में ओनलाइन कारोबार निरंतर बढ़ रहा है यदि आप भी अपने प्रोडक्ट्स ओनलाइन बेचना चाहते हैं कि ओनलाइन के जरीए अपने प्रोडक्ट को आप कैसे बेच सकते हैं और ओनलाइन बिजनस करने के क्या फायदे होते हैं बता दें ओनलाइन बिजनस यानि कि अपने किसी प्रोडक्ट को बेचना सामान का order प्राप्त करना इत्यादी सभी काम online ही हो जाता है स्मार्ट तरीके से business करने के लिए online सामान बेचने का सबसे अच्छा option है इस तरह का business करने से आप भागतोर से बच सकते हैं और आसानी से घर बैठे अपने product को ग्राहकों तक पहुचा सकते हैं Online business के जरिये आप अपने customer से physically बात नहीं कर सकते हैं बलकि आप अपने किसी website या फिर advertisement के जरिये ग्राहक को अपने product बेच देते हैं Online business शुरू करने की सबसे अच्छी बात ये होती है कि आप इस business को देश के किसी भी कोने से सम्भाल सकते हैं Online business एक विश्वास पर टिका होता है जब ग्राहक को कोई सामान पसंद आता है तो वो उसे order करता है और ये order एक seller को मिलता है और एक seller ग्राहक द्वारा पसंद किये गए सामान को चेक करके delivery boy के जरिये ग्राहक के पते तक पहुचाता है इस order का पैसा ज्यादतर आपको online ही मिल जाता है या फिर delivery boy की जिम्मेदारी होती है कि वो ग्राहक से सामान का पैसा लेकर आए Online कैसे बेच सकते हैं अपना product खुद का product online बेचने के लिए आपको online platform की पूरी जानकारी होनी चाहिए आप अपने product दो तरीकों से बेच सकते हैं पहला वो तरीका जिसमें आप खुद की website बनवा कर अपना सामान बेच सकते हैं जबकि दूसरा वो जिसमें आप market में पहले से ही मौझूद e-commerce company से जुड़ कर अपना सामान online बेच सकते हैं पहले विकल्प में आपको खुद की website तयार करवानी होगी जिसमें आपको काफी मशक्त करनी पड़ सकती है और इसमें पैसे भी अधिक खर्च होते हैं जबकि दूसरे विकल्प में आप सीधे तोर से e-commerce company से जुड़ जाएंगे और आसानी से अपने product बेच पाएंगे Online business शुरू करने से पहले ध्यान रखें ये खास बात है Online business शुरू करने से पहले आप GST registration ज़रूर कर बाले इसके अलावा computer की सही जानकारी रखें ताकि आपको अपना business करने में कोई परेशानी ना आए आप online हिसाब किताब रखने का भी पूरी तरीके से ध्यान रखें अपने सामान के बारे में सही से सही जानकारी देने की कोशिश करें और सही कीमत तै करें आप चाहें तो एक साथ कई website पर अपने product sale कर सकते हैं आपको internet banking की भी अच्छी जानकारी होनी चाहिए अपने product का लेखा जोखा इस पर अधिक ध्यान दें ताकि आप ग्राहक तक सही सामान पहुंचा सकें अपने product की पूरी जिम्मिदारी एक seller पर होती है ऐसे में आप product के बारे में ग्राहक को सही जानकारी दें ताकि ग्राहक आपके द्वारा बेचे गए सामान से संतुष्ट रहे आप हमेशा अपने ग्राहक की पसंद के अनुसार product sale करें इसके अलावा आप समय समय पर online site पर ऐसे product डाले जिन्हें ग्राहकों द्वारा अधिक पसंद किया जाता है और जिनकी बिक्री जल्द से जल्द हो जाती है online product डालते समय आप इस बात का विशेश ध्यान रखें कि आप उस product का मूले अधिक न बढ़ा दें क्योंकि अगर आपके product की कीमत market कीमत से अधिक होगी तो ग्राहक आपके product लेने से कतर आएगा साथ ही वो सामान कहीं और से खरीद लेगा कोशिश करें कि ग्राहक और आपके बीच एक विश्वास बना रहे क्योंकि online सामान बेचना विश्वास पर ही तिका होता है इसलिए आप अपने product की गुडवत्ता पर ध्यान दे उसे ग्राहक तक सही समय पर पहुँचाने की कोशिश करें और product किसी भी तरह से खराप नहों इसका प्रबंद करें इसके अलावा जब कोई ग्राहक आपके पास सामान वापस भेशता है तो अच्छे वैभार के साथ उस product को वापस लें और ग्राहक के अनुसार उसकी मांग को पूरा करें जियादतर seller और product की display दिखाते हैं जो उनके पास नहीं होते हैं उनका मानना होता है कि जब हमारे पास और order आएंगे तब हम उसे मानच कर लेंगे लेकिन ऐसा करने से बचें कोशिश करें कि आपके पास जो product available हो उसी को display पर दिखाएं कैसे करें online product बेचने की marketing किसी भी product को बेचने के लिए उसकी marketing सही तरीके से करना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि जितनी अच्छी आपके product की marketing होगी उतनी ही अच्छी संख्या में आपको ग्राहक मिलेंगे और आपके product भी अधिक से अधिक विख सकेंगे product की marketing करने के लिए आप social media का उपयोग कर सकते हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आज के समय में social media का सबसे ज्यादा इस्तमाल किया जाता है और यही एक platform है जिसके जरिये आप कम समय में अधिक से अधिक ग्राहकों से जुड़ पाएंगे इसलिए आप अपने product की marketing social media platform के जरिये कर सकते हैं इसके अलावा आप समय समय पर अपने product की जानकारी को अपडेट करते रहें ताकि आप से जुड़े सभी ग्राहक आपके product के बारे में सही जानकारी रख पाएं ऐसा करने से आप अपने साथ अधिक से अधिक लोगों को तो जोड़ी पाएंगे साथ ही आप कम समय में अधिक product की विक्री भी कर पाएंगे